कोवीड-19 की दूसरी लहर का भारत में तबाही मचाने का सिलसला जा रही है हर दिन लाखों लोगों का इसकी चपेट में आना किसी भारी संकट से कम नहीं क्यूंतो कोरोना वैक्सियन से इसको रोकने का अभ्यान चला है लेकिन बावजोद इसके कोरोना ने लोगों को जिन्दगी और मौत के बीच खड़ा कर दिया अस्पतालों में आक्सिजन और बैट्स की कमी ने इस संकट को बढ़ने में एहम भूमी का निभाई अभी संकट को दूर करने के लिए केंदर सरकार से लेकर राज्य सरकारे हर संभव प्रियास कर रही है घरेल हुई नहीं बलकि विदेशों से भी मदद ली जा रही है कईदेश आगे बढ़कर भारत की मदद कर रहे है आपको बता दें कि भारत को मदद देने के लिए सिर्फ विदेशी सरकारे ही सामने नहीं आई बलकि निजी तोर पर भी भारत को मदद देने वालों में होड मची हुई है चाहे अमेरिका और खाड़ी देशों में रहने बाले भारती हों या जापान इस्राइल के स्थाने नागरिक भारत को हर तरफ से मदद मिल रही है एक देश दूसरे देश को मदद कर रहे हैं जिससे वो भारत तक सामान आसानी से पहुंचा सके आपको पता दें कि अभी हाली में फ्रांस सरकार ने खाड़े स्थित अपने देश की एक गैस निर्माता कमपनी से दो क्रायोजेनिक टेंकर भारत को पहुंचाने की इच्छा जताई तो कतर ने उसे ततकाल मंजूरी दे दी वहीं भारत में मौजूद इजरायल दुतावास ने कहा है कि उनकी सरकार ने एक टास्क फोर्स गठित क्या है जिससे भारत को तेजी से मदद पहुंचाई जाए सके सोमवार को इजरायल की मदद का तीसरा जहाज भारत पहुंचा है जिसमें 60 टन चिकित सा समगरी, 3 ऑक्सिजन जेनरेटर्स, 1710 ऑक्सिजन कंस्टेटर्स और 420 वेंटिलेटर्स हैं सोमवार को ही ब्रिटेन, स्पेन, जापान, कुवेत, कतर, सिंगापूर, मिस्र और फ्रांस से बड़े पैमाने पर मदद पहुंची है इस नई खेप में ऑक्सिजन के बड़े प्लांट, ऑक्सिजन ढुलाई में इस्तिमाल होने वाले क्रायोजेनिक टेंकर्स और जान बच करने में पीछे नहीं है, वो देश है इस्पेन, इस्पेन अब भी महमारी से जूज रहा है, लेकिन उसने भी 10 ऑक्सिजन कंस्टेटर्स और 141 वेंटिलेटर्स भीजे हैं, आपको बता दें कि खाड़ी देशों से भारत को निजी तोर पर जो मदद आ रही है, उसमें उन प्रवासी भारतियों का बड़ा योगदान है, खाड़ी में रहने वाले केरल की प्रवासी भारतियों ने अपने राज्यों में मेडिकल परामर्श से लेकर वित्य सहयोग देने तक अभ्यान नीजी स्तर पर चलाया हुआ है, आपको बता दें कि भारत को हो रही चोतरफा रूप से मदद ये दिखाता है कि मानफता की रक्षा के लिए जो कदम भारत ने उठाए थे, आज उसका परिणाम सब के सामने है, फिलहाल के लिए इतना ही, देश दुनिया की बाकी खबरों को जानने के लिए आप देखते रिए, VFN News